Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो हम लोग डिस्कस करने वाले सर कल का मार्केट कैसा रह सकता है, कल क्या मार्केट में मोमेंटम हो सकता है, आ, मार्केट ऊपर जाएगा नीचे, ये बताने की कोशिश करूंगा। बाकी आप लोगों की क्वेरीज कुछ है आरवीएनएल के बेसिस पे या दूसरे बहुत सारे, तो वो भी कवर करूंगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब देखो बात समझना, मैंने आपको यस्टरडे एक ही बात बताई थी निफ्टी में कि अगर फॉल करे तो खरीदी का सोचना जरूर है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा बहुत फॉल किया फिर वापस इंट्राडे हाई, ठीक है। तो एक स्कैल्पिंग कर सकते थे तो यहाँ पे प्रॉफिट अच्छा हो सकता था। हालांकि हम लोगों ने गैप अप ओपन हुआ, हम लोगों ने बीटीएसटी किया था, ठीक है। मैंने फ्राइडे अराउंड दो बज के चालीस मिनट के आसपास कुछ कॉल दिया था, बीस पॉइंट का मोमेंटम आ चुका था, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग, और स्टिल बोला था कि आप लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं। हमारे टारगेट चार सौ तक थे, थ्री ट्वेंटी थ्री का सी था, ठीक है, और चार सौ तक के टारगेट थे, तो चार सौ पॉइंट चार सौ बारह पे हम लोगों ने प्रॉफिट बुक किया, बहुत बढ़िया प्रॉफिट था, ठीक है। मुझे भी यहाँ पे कुछ सत्रह अठारह हजार का कुछ प्रॉफिट हुआ था। ओके, अब क्वेश्चन आ जाता है कि सर यहाँ पे कल क्या कर सकते हैं, ये तो पॉज कैंडल है। देखो मैंने एक लॉजिक आप श्योर आप लोगों को पता होगा, और ये लॉजिक था कि जनरली जब डाउ जोन्स बंद होता है तब निफ्टी पॉजिटिव रहता है, लेकिन सेकेंड डे को जब डाउ जोन्स खुलता है तब डाउ जोन्स फॉल करते हैं, ये भी मैंने आपको बताया था। और नेक्स्ट डे को हमारा मार्केट भी फॉल करेगा। तो ये जनरली एक छोटा सा सेटअप रहता है, ठीक है। हम लोग क्या करने वाले हैं, आप ये समझो ये पॉज कैंडल है, या तो गैप फिलअप करने आएगा या फिर यहीं से भाग जाएगा, ठीक है। लेकिन गैप फिलअप करना आएगा वो मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है, क्योंकि एफ आई की स्टील खरीदारी है सत्रह सौ करोड़ की, और ये खरीदारी क्लियर बोल रही है कि मैं नीचे नहीं जाऊंगा, अगर जाता हूं तो मैं खरीदूंगा, ये डाउ जोन्स बोल रहा है, माफ कीजिएगा ये एफ आई के डेटा बोल रहा है। तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि सेल मत करना, बाय ऑन डीप की स्ट्रेटजी रखना स्टिल, क्योंकि एफ आई की खरीदारी है। तो आप ये समझो कि अगर आपको अठारह पांच सौ पे मिलता है, ये गैप के पास मिलता है, यहां पे खरीदना, ठीक है। और आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए अठारह चार सौ चालीस का, ऐसा हो तो इसके बीच में कहीं भी आता है आप एवरेज या ऐड कर सकते हैं। अठारह चार सौ चालीस का स्टॉप लॉस या सपोर्ट, और वापस अठारह छह सौ तक की आपके टारगेट हो सकते हैं। बात है क्लियर। अब पूछे कि सर मान लो आज का हाई क्रॉस किया तो क्या खरीदे? डेफिनेटली चांसेस है कि यहां से मोमेंटम कर सकते हैं अगर हाई क्रॉस किया, लेकिन पांच मिनट सस्टेन करने देना, ठीक है। अगला पॉइंट आ जाता है सर स्टेबल ओपन हुआ तो वेट एंड वॉच करना है, डेफिनेटली वेट एंड वॉच करना है, क्योंकि बैंक निफ्टी ने प्रॉपर एक पॉज या इन्वर्टेड हैमर जैसा बना है, यानी कि ये गैप फिलअप करने आ सकता है। ठीक है, तो मैं आपको ये बोलूँगा कि आप चौवालीस हजार के आसपास आते हैं वहाँ पे खरीदने का सोच सकते हैं। देखो सेलिंग करना काफी रिस्की है, ठीक है, सेलिंग करना काफी रिस्की है, क्या पता आपने सेलिंग की और ये पुल बैक कर जाए, तो बेटर है खरीदने का सोचो। नीचे चौवालीस हजार पे सपोर्ट है, तैंतालीस हजार आठ सौ पे यहाँ पे रेजिस्टेंस है, मतलब आप ये स्टॉप लॉस रख सकते हैं forty three thousand eight hundred का नीचे, ठीक है, एंड आपके वापस टारगेट वहाँ पे forty four thousand three hundred तक हो सकते हैं। क्लियर? तो ये हो जाती है मेंबर्स आपकी स्ट्रेटेजी। अगर हाई क्रॉस करे आप डेफिनेटली बाय करना चाहते हैं, कर सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी कम। निफ्टी थोड़ा ज्यादा बेटर है as compare to bank Nifty. Clear ना? तो होप इतना आपको समझ में आया है, पसंद आया है। चलिए फटाफट बात करते हैं यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक। सबसे पहला इंट्राडे है सीओबी। देखो बंदा 200 तक गया है, लेकिन अभी ये आधा हो चुका है, मतलब रिजल्ट खराब आते तो लोग पिटाई बहुत खराब कर लेते हैं। बंदे ने काफी बड़ा ब्रेकडाउन किया है। अगर आप देखोगे वन वे ट्रेंड का ये ब्रेकडाउन है, तो 125 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, 1% का स्टॉप लॉस, 1% के टारगेट। ठीक है, अगर मान लो गैप डाउन ओपन हो जाता है तो 9:30 के बाद इंट्राडे लो ब्रेक करेगा तो हम लोग ट्रेड करेंगे। ठीक है, ये पूरे दिन नेगेटिव में ही रहा है, अगर ये मुझे दिखाई देता तो मैं शॉर्ट डेफिनेटली कर लेता। ठीक है, तो इसको फोकस जरूर कीजिएगा। सीओबी नेगेटिव है। सेकंड हो जाता है बॉस, सेम चीज है मेंबर्स, बॉस ने भी गिरावट की है, आरएसआई 40 के नीचे है, एमएसडी नेगेटिव है। अठारह दो सौ चालीस को जैसे ही ब्रेक करते हैं स्टॉक में ब्रेकडाउन हो सकता है, स्टॉक यहाँ पे एक से डेढ़ परसेंट के लिए फॉल कर सकता है। इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पर रखिएगा, बंदा ब्रेकडाउन क्लियर कट कर सकता है। तीसरा स्टॉक हो चुका है JK cement. JK cement आप देखोगे तो स्टॉक ने रेंज ब्रेक की है, काफी अच्छी रेंज है, लेकिन आज का हाई का वेट करना, अगर ये हाई ब्रेक होता है तो हम लोग ट्रेड करेंगे 1% का स्टॉप लॉस, 1% के टारगेट। एमएसडी क्रॉस ओवर है, आरएसआई क्रॉस ओवर है, चांसेस है बंदा मूव कर सकता है। एंड आखिरी स्टॉक ऑल टाइम हाई वाला टाइटन, ठीक है, इस बंदे ने ऑल टाइम हाई ब्रेक किया है, 28, 21 या 20, 22 जैसे ब्रेक होता है हम लोग ट्रेड करेंगे, 1% का स्टॉप लॉस, 1% के टारगेट। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखोगे काफी अच्छा यहाँ से रेंज ब्रेक की है, ठीक है, चांसेस तो है बंदा मोमेंटम करना चाहिए, इसको भी फोकस करिएगा। क्लियर? तो होप मैं बस आज का आपको इंट्राडे समझ में आए, पसंद आए है। ठीक है, एंड एक दिन अभी माफ कीजिएगा, अभी जस्ट एक वीडियो रखा है मंथली ब्रेकआउट वाला, वो भी चेकआउट कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।